दोस्तों, मैं हूं प्रभास और स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल बिहार रॉक्स पे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे सुपौल-अररिया रेललाइन के बारे में। हम जानेंगे कि इसकी करंट स्टेटस क्या है और इसके बन जाने से सुपौल वासियों को क्या फ़ायदा होगा और अररिया वासियों को क्या फ़ायदा होगा। हम देखेंगे कि इसमें कितने हॉल्ट्स का निर्माण किया जाना है। हम पूरी परियोजना को डिटेल्स के साथ देखेंगे देखेंगे। दोस्तों, इससे पहले कि मैं वीडियो शुरू करूं, मेरा आपसे आग्रह कि यदि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें और अपना बहुमूल्य फीडबैक कमेंट सेक्शन में बताएं, जिससे हम अपने आने वाले वीडियो को इम्प्रूव कर सकें। और यह भी बताएं कि आपको भविष्य में किस मैटर पर वीडियो चाहिए और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों, आज के वीडियो को हम शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको सुपौल-अररिया रेललाइन के बारे में पूरी जानकारी यानी पूरी डिटेल्स दे रहा हूँ। तो दोस्तों, सबसे पहले जो बता दूं, इसकी ये परियोजना की लंबाई जो होने वाली है वो टोटल 95 किलोमीटर रहने वाली है। यह जो होगी यह बिहार राज्य के उत्तर उत्तर बिहार में होगी और इसे अररिया और सुपौल जिले के अंतर्गत किया जाएगा। दोस्तों, इस परियोजना की जो लागत रेलवे द्वारा रखी गई थी वह 1605 करोड़ रुपए थी और दोस्तों इसके लिए टोटल सत्रह हज़ार नहीं सॉरी एक एक हज़ार सात सौ इक्यावन हेक्टेयर की भूमि को रेलवे को एक्वायर करना है। और दोस्तों, इसमें जो टोटल गुमतियाँ यानी संपार बनने वाले हैं वह वह बिरानवे है, 92। और दोस्तों, इसमें जो पुलों का निर्माण है, इसमें दो टाइप के पुल का निर्माण किया जाना है, एक बड़े पुल और एक छोटे पुल। बड़े पुल यानी जो नदी पर बनेंगे और जिनकी लंबाई कुछ ज़्यादा होगी, और छोटे पुल जो दो खेतों के बीच बनते हैं। तो दोस्तों, इसमें टोटल बड़े पुल चौंतीस होंगे और छोटे पुल 113 होंगे। और दोस्तों, इन इन दो स्टेशनों के बीच, अररिया और सुपौल स्टेशनों के बीच टोटल 12 स्टेशन बनाए जाएंगे, जिसमें हॉल्ट भी होंगे और कुछ बड़े साइज़ के स्टेशन भी हो सकते हैं। तो दोस्तों, ये तो हो गई इस परियोजना की टोटल डिटेल डिटेल्स मैंने आपको बता दी। अब दोस्तों, मैं इस पर बात करता हूँ कभी इस पर क्या प्रगति आई है। तो दोस्तों, अभी जो है इस सेंट्रल रेलवे हाजीपुर द्वारा कुछ ट्वीट्स किए गए, मैं आपको ट्वीट्स दिखाता हूँ। दोस्तों, ये जो ट्वीट आपके स्क्रीन पर अभी दिख रहा है, इसमें आपको भू अर्जन अधिकारी सुपौल जिले के दिख रहे हैं और रेलवे के अधिकारी दिख रहे हैं। इसमें जो बताया गया है रेलवे के द्वारा, इस सेंट्रल रेलवे के द्वारा, उसमें बताया गया है कि सुपौल के जो भुला भू जिला अधिकारी हैं उन्होंने लैंड के ट्रांसफ़र करने के जो कागजात हैं वो रेलवे को सौंप दिए हैं, जो 10 जनवरी 2020 का है। तो दोस्तों, ये तो हो गई सुपौल जिले की बात। अररिया जिले की जो अभी लैंड एक्वायर की है उसका कभी कोई ट्रांसफ़र नहीं हुआ है, वो भी बहुत जल्दी हो जाएगा। लेकिन दोस्तों, वहाँ के जो किसान हैं अररिया जिले के, जिनकी लैंड एक्वायर होगी इस रेल प्रोजेक्ट के लिए, उनको उनके खेत के पैसे पेमेंट हो चुके हैं, उनको अपनी राशि मिल चुकी है, बस ज़मीन का हस्त हस्तांतरित होना बाकी है, वह भी रेलवे द्वारा कर ही दिया जाएगा क्योंकि पैसे पेमेंट हो चुके हैं। दोस्तों, अब मैं बात करता हूँ कि इन दोनों स्टेशनों सुपौल और अररिया के बीच जो टोटल बारह स्टेशन बनेंगे वो कौन कौन से हैं। दोस्तों, इसमें जो स्टेशन है उसमें पहला स्टेशन अररिया कोर्ट है, दूसरा मिर्जापुर, तीसरा बसेठी, चौथा रानीगंज, पांचवा भार्गवन, छठा मनोलपट्टी, सातवां खजूरी, आठवां खजूरी बाजार सॉरी, आठवां बछेली, नौवां जदिया, दसवां लक्ष्मीपुर, ग्यारहवां त्रिवेणीगंज, बारहवां पिपरा, तेरहवां थुम्हा और चौदहवां सुपौल हो गया। दोस्तों मैंने इसमें बताया कि टोटल बारह स्टेशन बनेंगे, लेकिन मैंने यहाँ पे टोटल चौदह गिनाए। तो दोस्तों चौदह इसलिए हुए क्योंकि इसमें मैंने शुरू में अररिया कोर्ट और लास्ट में सुपौल गिनाया। यदि इन दोनों को हम हटा देते हैं तो टोटल बीच में बारह ही स्टेशन बनेंगे। तो दोस्तों ये तो रही इस परियोजना की पूरी डिटेल्स। उम्मीद है कि आपको ये पूरी परियोजना अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी। यदि कोई भी फिर भी कोई प्रश्न आपका रह जाता है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब दूंगा। और दोस्तों यदि वीडियो लाइक अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे फिर एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।